ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, टीचर के सामने एक पेज है, टू हैंड से, ओके, तो यह आप देख सकते हो, यहाँ पे L कौन से साइड पे बना है, राइट L, यह हाथ पे राइट, तो यह है मेरा लेफ्ट हैंड, यह है मेरा राइट हैंड, तो राइट हैंड में हम हमेशा पैंसिल पकड़ते हैं तो मैं राइट हैंड से लिखती हूं ना इसलिए मैं राइट हैंड में पैंसिल पकड़ती हूं जो लेफ्ट हैंड से लिखते हैं वो लेफ्ट में पकड़ती हूं मैं लेफ्ट में अपना रेजर तो राइट हैंड से हमें से लिखते हैं राइट साइड, similarly in your maths book they have given you a few activities positions left and right तो यहाँ पे we will see left hand, मेरे left hand पे कौन से objects है और मेरे right hand पे कौन से objects है, ओके, यह है मेरे left side, यह है मेरे right side, ओके left, right left, right so left side में क्या क्या है left side में है bell carrot, fish pond right side में क्या है book, clock, gift box तो यह हमारी है left side यह हमारी है right side similarly उन्होंने यहाँ पे एक activity दी है, कुछ question पूछे है और हमें फिर उस object को circle करना है, let us read the first question, circle the vegetable on your right, तो मेरे right hand पे जो vegetable है उससे मेरे circle करना है तो आप मुझे बताइए, यह है मेरा left hand, यह है मेरा right hand, तो मेरे right पे कौन सा vegetable है? onion, तो हम इससे circle करेगे next, circle the clock on your right again, this is my left hand, this is my right hand तो right hand पे कौन सा clock है? यह square वाला, तो यहाँ पे हम circle करेगे, okay? next, circle the object on your left, left side पे यह है मेरा left, यह है मेरा right तो अब मैं कहाँ पे circle करोगी? book, book left side पे है ना, तो हम यहाँ पे circle करेगे next, circle the toy on your right अब right side पे कौन सा toy है? आप मुझे बताइए, यह मेरा कौन सा हाथ है? कौन सा हाथ है? left, और यह है मेरा right तो right side पे कौन सा toy है? car, यहाँ पे हम circle करेगे, okay? so in this way, you are going to solve this, okay? thank you